अबुजमाड में रहने वाले आदिवाशियों का विकास नहीं हो रहा है और उनकी कलाक रित्ती स्वरजगार भी खतम हो रही है ऐसे 25 परिवार सिल्पी गाउं में आकर रह रहे हैं आईए हम ऐसी परिवारों से मिलते हैं मेरे पती कर नाराणपूर में आ दिये थे एक बंचा मन को चोटा चोटा लेकर यहां आई हम आफ़ुजमाड वाले हैं जहां नाराणपूर का बंस чистी में हम लोग कलाकार में हैं अब बांस का कला सीके हैं तो वोई मजबूर करके खा रहे हैं मेरे चोटा-चोटा बालबचा है उसको माई खिला रही है मेरे पती नहीं है तो माई क्या करूंगी बोलके हमारे गाम तरब तो पैसा नहीं मिलता है अबुजमार में क्योंकि साहर में मिलेगा कुछ रोडी रोडी करके खिलाओंगी बोलके माई यहां पकड़ क्या गई सील्प काउं नराइनपूर जी लेक में सील्पी गाउं असा हुआ है जिसमें अबुजमार में रहने वाले आदिवासी महिलाओं को पुर्शों को चतिजगार हास शली विकास बोड के द्वारा प्रसिक्षन भी दिया जाता है जिससे उनको काम मिलता है और उनकी रोजगार जो खतम हो रहा है उस रोजगार से उनका जुडाव होता है चतिजगार में आदिवासी परिवार जंगल पर निर्भर रहते हैं मुख्य साधान जंगल है आज जीविका इसी से चलता है इसे बचाया जाए मैं भान साहू छतिजगार इंडिया अनहर्ट के लिए